नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। पोर्टल पर आज से दिखेगा सरप्लस शिक्षकों का विवरण। बेसिक शिक्षा परिषद के विद्यालयों में समायोजन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। 31 जुलाई तक मानव संपदा पोर्टल पर छात्र संख्या का विवरण अपलोड कर दिया गया है। अब 2 अगस्त से सरप्लस शिक्षकों का विवरण पोर्टल पर दिखने लगेगा। समायोजन की प्रक्रिया 7 अगस्त तक पूरी करनी होगी। प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों के शिक्षकों के समायोजन का आदेश 26 जून को बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव सुरेंद्र तिवारी ने जारी किया था। उस समय शिक्षकों ने 31 मार्च की छात्र संख्या के आधार पर समायोजन का विरोध किया था। वह 30 सितंबर तक की छात्र संख्या के आधार पर समायोजन की मांग कर रहे थे। कुछ शिक्षक इसके खिलाफ कोर्ट भी गए, इसलिए यह प्रक्रिया कुछ दिन टल गई। पिछले दिनों 30 जून को छात्र संख्या के आधार पर समायोजन का आदेश जारी किया गया। आदेश के क्रम में छात्रों का विवरण 30 जुलाई तक मानव संपदा पोर्टल पर अपलोड कर दिया गया। अगले दिन उसकी त्रुटियाँ दूर कर दी गईं और 1 अगस्त को एनआईसी से सरप्लस शिक्षकों का विवरण तैयार किया गया। अध्यापकों के समायोजन का क्रम उनकी वरिष्ठता के आधार पर बनाया गया है। 2 से 4 अगस्त तक वेबसाइट जो दी गई है पर आवश्यकता वाले विद्यालयों की सूची पर व सरप्लस शिक्षकों की सूची प्रदर्शित की जाएगी। अब इस खबर के बीच में सबसे पहले आपको एक अपडेट दे दें कि इस पर भी स्टे लग चुका है। इस पर भी जब पूरा डिटेल्ड जानकारी आ जाएगी तो उसकी वीडियो भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। लेकिन कुछ बिंदुओं पर ज़रा बात कर लेते हैं। सबसे पहला बिंदु, अगर बेसिक शिक्षा परिषद में सितंबर महीने तक बच्चों के एडमिशन की प्रक्रिया चलती है तो जो ये बच्चों की संख्या का मानक है वो 30 जून को क्यों रखा गया है, इस पर भी सवाल उठना चाहिए कि जब भाई मान चलिए कि 30 जून को हमारे पास उनसठ बच्चे दर्ज हुए, आपको पता है कि 60 तक दो शिक्षकों की ज़रूरत होती है। मान लेते हैं कि उनसठ बच्चे विद्यालय में हैं और दो शिक्षक मौजूद हैं, लेकिन जुलाई, अगस्त और सितंबर इन तीन महीने में 10 या 12 बच्चों का एडमिशन हो जाता है, तो जो संख्या थी वो जाके पहुंचेगी लगभग 70 के आसपास। तो क्या आप बाद में नया शिक्षक ला के देंगे? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि समायोजन की प्रक्रिया आप करीब हफ्ते दो हफ्ते में कंप्लीट करेंगे। मान लेते हैं कहीं पर बासठ तिरसठ बच्चे थे और वहाँ पर दो शिक्षक की जगह तीन शिक्षक मौजूद थे, तब तक तो वो बंदा सही बैठा है। अब मान लेते हैं समायोजन की प्रक्रिया के बाद चार पांच बच्चों ने टीसी ले ली, अब जो तीसरा शिक्षक था वो फिर से सरप्लस हो गया, क्या उसको आप तुरंत हटे हटा देंगे? इस तरह की विसंगतियों के साथ कैसे काम होंगे? जब आप 30 सितंबर अंतिम तिथि होती है कि 30 सितंबर के बाद अब कोई नाम नहीं लिखा जाएगा, तो उस तिथि को अंतिम मानना चाहिए, क्योंकि अब ना तो नाम काटा जाएगा ना तो नाम बढ़ाया जाएगा। अब ये सत्र पूरा ऐसे ही चलेगा, तो सितंबर की संख्या को क्यों नहीं लिया गया, ये एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा होता है, जिस पर कोर्ट पर भी क्या चर्चा विचर्चा हुई वो अभी जब पूरा डिटेल आ जाएगा तो देखने के लिए मिलेगी।
और सबसे बड़ा मुद्दा, जब अभी आपने कुछ दिन पहले अंतर्जनपदी म्यूचुअल ट्रांसफ़र किए हैं, उसके बाद जो नए शिक्षक नए विद्यालयों में पहुँचे हैं और वो वहाँ पर सरप्लस हो रहे हैं, उन शिक्षकों का क्या? क्या उनके साथ एक तरीके से धोखा नहीं हुआ? यदि अगर आप पहले समायोजन कर लेते, हर शिक्षक हर पद जो सही तरीके से बैठना चाहिए वो बैठ जाए, उसके बाद आदमी अपना समायोजन, माफ़ करिएगा, अपना म्यूचुअल ढूंढे और फिर वो वहाँ पहुँचता तो वो हमेशा के लिए मौजूद हो जाता, कम से कम एक सत्र तो पूरा करता। अब आपने जनवरी में उसको म्यूचुअल ट्रांसफ़र दिलवा के पहुँचाया, मुश्किल से छः महीने भी काम नहीं कर पाएगा उस विद्यालय में जो उसके घर के पास है, क्योंकि म्यूचुअल आदमी तभी लेके पहुँचता है जब वो उसके घर के आसपास होता है। अब छः महीने नौकरी नहीं कर पाया और आप छः महीने बाद उसको फिर से हटा के कहीं दूर दराज भेज देंगे तो वो तो बिल्कुल बेवकूफ़ बन के रह गया। ये जो उसने छः महीने के लिए अपना जगह बदली, पूरा बोरा बिस्तरा उठा के वो नई जगह पे पहुँचा होगा, उसके संग तो छल कपट हो गया। और म्यूचुअल लेने के बाद क्या पता वो अपने पुराने विद्यालय में सरप्लस ना रहा हो, लेकिन नए विद्यालय में आके सरप्लस हो गया हो तब। तो इस तरीके के कार्यक्रम पता नहीं बेसिक शिक्षा परिषद में क्यों होते हैं, इसका जवाब आज तक किसी को नहीं मिल पाया है। कोई भी नीति बनाने से पहले चार बार सोचना चाहिए। जैसे वही वाली बात कि पहले रोड बना लेते हैं, उसके बाद कहेंगे अरे पाइपलाइन तो पड़ी नहीं है, फिर से खोद के पाइपलाइन डाल देते हैं और रोड बेकार हो जाती है। तो जब आपके पास विजन नहीं है, आप आगे का सोचे कोई काम ही नहीं करते हो तो काम खराब ही होंगे। पहले आप समायोजन करना चाहिए, आपको पहले प्रमोशन करना चाहिए, पहले समायोजन करना ही चाहिए, फिर अंतर्जनपदीय अंतर्जनपदीय म्यूचुअल ट्रांसफ़र, ये ट्रांसफ़र फलाना तब ये कार्यक्रम हो। जब आपको पता तो हो कि सही जगह कहाँ मौजूद है, कहाँ लोग सरप्लस हैं, कहाँ बच्चे कम हैं, कहाँ शिक्षक ज़्यादा हैं, कहाँ शिक्षक कम हैं। आपको कोई जानकारी नहीं है, आप पहले बाकी काम कर देते हैं और उसके बाद फिर देखते हैं कि अब कहाँ गड़बड़ हो गई है, उनको एडजस्ट करें। भाई ये तरीका बिल्कुल गलत है। उम्मीद है कि कोर्ट से कोई अच्छा रास्ता मिलेगा। इस प्रकार के जो बेढंगे काम हो रहे हैं बेसिक में, उनको बंद होना चाहिए। सभी जो नीतियाँ बनाई जा रही हैं वो दूरदर्शी सोच के नीति बनानी चाहिए, ताकि अगर कोई कार्य आपने एक भी कोई काम किया तो उसमें कोई विसंगति ना हो और किसी के साथ भी गलत ना हो। ऐसा नहीं है कि आपने आज कुछ किया फिर दस दिन बाद आपको फिर से कुछ कर दें और शिक्षक या कर्मचारी बेचारा बेवकूफ़ की तरह यहाँ से वहाँ केवल टहल रहा है और परेशान हो रहा है कि अब क्या करूँ और तब क्या करूँ। रास्ता वीडियो देखिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।